Hello everyone, welcome to my channel Ease Learning. This is Monica Sehgal and today I will discuss about Marxism. आज हम डिस्कस करेंगे marxism क्योंकि हम unit one education paper discuss कर रहे हैं, तो उसमें अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जाते हुए हमारा टॉपिक है marxism. ठीक है, जो कार्ल मार्क्स ने दिया था और इन्हीं की आइडियोलॉजी से ये कंसेप्ट निकल कर आया है कि क्या कंसेप्ट है ये और क्या की वर्ड्स हैं, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, सब कुछ डिस्कस करते हैं। ठीक है, marxism जो है आपका, कार्ल मार्क्स की बात कर रहे हैं हम, जो कार्ल मार्क्स ने दिया है। ठीक है, marxism जो कंसेप्ट है गिवन बाय कार्ल मार्क्स, जिनका बर्थ हुआ था 1818 में और डेथ हुई थी 1883 में। अब इनका, इन्होंने फेस की थी क्ला की जो सोसाइटी है उसका डिवीज़न इस तरीके से है कि एक तरफ तो बहुत ही रिच पीपल हैं और एक तरफ बहुत ही पुअर पीपल हैं। जो पुअर पीपल हैं उन्हें बहुत प्रॉब्लम फेस करनी होती है अपने काम के लिए, और इनकी जो आइडियोलॉजी थी वो आइडियलिज्म के बिल्कुल ख़िलाफ़ थी। इनके हिसाब से कि आइडियलिज्म, विचारों का हम क्या करें, आइडियाज़ का हम क्या करें, विचारों का हम क्या करें जब हमारे पास खाने को खाना ही नहीं है। तो that means marxism जो कंसेप्ट है वो बात करता है मटीरियल, मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड की, ऐसा वर्ल्ड जो मटीरियलिस्टिक रियलिटी पे बेस्ड है, जिसमें आपको खाने को एक्चुअली में खाना चाहिए और आपको एक सोसाइटी में अपना एक रोल चाहिए कि आप इस पोजीशन पे हैं और आप अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए अर्न कर रहे हैं। तो marxism कंसेप्ट को डिस्कस करते हैं, इसके की पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे और फिर वही पुराने तरीके से जिससे कि आप बहुत ईजिली डिफ्रेंशिएट कर पाएँ कि aims of education, curriculum, teacher, discipline, इनका क्या रोल है और एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं। ठीक है, उनको भी साथ साथ डिस्कस करेंगे। देखिए, marxism जो आपको की एलिमेंट्स और की वर्ड ध्यान रखने हैं, तो फर्स्ट है आपका कन्फ्लिक्ट थ्योरी। इन्होंने कन्फ्लिक्ट थ्योरी की बात की क्योंकि सोसाइटी दो पार्ट्स में थी, एक तरफ थे कैपिटलिस्ट, एक तरफ थे लेबर क्लास। जो कैपिटलिस्ट थे वो वांट टू सेल, जो कुछ ना कुछ बेच रहे हैं और उससे मनी अर्न कर रहे हैं, मतलब rich people become more richer. ठीक है, जो रिच पीपल हैं उन्हें, उनके पास रिच रिचनेस बढ़ती जा रही है उनकी, क्यों? क्योंकि उनके पास वो रिसोर्सेज हैं ताकि वो रिच बने रहें और टिके भी रहें। That means capitalist जो पर्सन थे वो वांट टू सेल, ठीक है, जो सेल करेंगे इनकम अर्न करेंगे, अगेन प्रोडक्शन करेंगे, इनकम अर्न करेंगे, लेकिन उनके लिए जो चीज़ बना रहे हैं वो है लेबर क्लास, जो खुद से क्या कर रहे हैं, नथिंग टू सेल, उनके पास तो कुछ भी नहीं है, वो तो सिर्फ आपको बना बना के दे रहे हैं और आपके लिए काम कर रहे हैं। तो दो जो ये डिवीजन थे पुअर और रिच और पुअर के, ये बहुत बड़ा क्लास डिफ्रेंशिएट था। तो उन्होंने क्लास लेस सोसाइटी की बात की कि किसी भी तरीके का क्लास डिवीजन ना हो और रिच और पुअर का डिफ्रेंशिएट ख़त्म किया जाए। पहले marxism समझ लेते हैं, फिर उनके according aims of education, curriculum, teacher ये डिस्कस करेंगे।
इनकी जो प्रोग्राम था वो रेवोल्यूशनरी प्रोग्राम था। इनका प्रोग्राम था एक क्रांति लेकर आया था, रिफॉर्म ना होकर रेवोल्यूशनरी प्रोग्राम था। और इसी मटेरियलिस्टिक कंसेप्ट को डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म कहा गया। ये क्वेश्चन आ चुका है। Dialectic materialism means due to material needs, क्योंकि आप जब दुनिया में आए हैं तो आपकी नीड्स हैं, मटेरियल नीड्स हैं, उन्हें आपको सेटिस्फाई करना है, उसके लिए आपको मनी चाहिए। तो आप आइडियलिज्म और विचारों का क्या करेंगे जब तक कि वो विचार या वो आइडियलिज्म कंसेप्ट आपको मनी ही नहीं दे सकते। दैट मीन्स मटेरियल नीड्स की बात की और इसलिए डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म कहा गया इसे, ठीक है। ये इसके बाद फिलोसफिकल सोशल चेंज की बात की इन्होंने, ठीक है। ये एंटी कैपिटलिज्म थे, कैपिटलिज्म के बिल्कुल अगेंस्ट थे। इनके हिसाब से कैपिटलिज्म नहीं होना चाहिए, जो भी रिसोर्सेज हैं वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए सोसाइटी में, और ये काम होना चाहिए गवर्नमेंट का कि हर रिसोर्सेज को वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया करे, ठीक है। रिसोर्सेज वो जो आपकी एक सुपर थर्टी मूवी भी है जिसमें कहा था कि राजा का बेटा राजा बनता है, जो एक्चुअली सच है कि जिसके बाद रिसोर्सेज हैं वो फिर रिसोर्सेज आगे अपनी नई जनरेशन को देते हैं, फिर वो रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं और वही सिस्टम आगे चलता रहता है। दैट मीन्स जो पुअर क्लास है और जिनके पास रिसोर्सेज की कमी है वो उन रिसोर्सेज का बेनिफिट कभी उठा नहीं पाते। तो ये गवर्नमेंट का काम होना चाहिए कि रिसोर्सेज को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करे और इक्वली एलोकेट करे, ताकि हर कोई अपना बेस्ट दे पाए और अपने लिए एटलीस्ट मिनिमम चीज़ों को तो की नीड को सेटिस्फाई कर पाए। अगेंस्ट थे आइडियलिज्म के, आइडियलिज्म कंसेप्ट के बिल्कुल अगेंस्ट थे। इन्होंने आइडियलिज्म की एक तरीके से कहेंगे तो बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया इन्होंने आइडियलिज्म को, और तभी कंसेप्ट निकल कर आया था मटीरियलिज्म। आइडियलिज्म से शिफ्ट होने लग गए थे लोग मटीरियलिज्म के वक्त, ठीक है। और आपको तीन कंसेप्ट अगर मैं समझाऊं, इसकी मेटाफिजिक्स, एपिस्टेमोलॉजी और एक्सियोलॉजी जो आती है आपकी, कि इसकी मेटाफिजिक्स क्या है, फिलोसफी की जो ब्रांचेज हैं आपकी, मेटाफिजिक्स, एपिस्टेमोलॉजी, एक्सियोलॉजी, ठीक है। तो इसकी मेटाफिजिक्स है आपकी मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड, मटीरियलिस्टिक मटीरियल चीज़ की बात की है। Epistemology source of knowledge, social learning की बात की कि जो ह्यूमन है वो सोशल एनिमल है और सोशल लर्निंग आसपास के एनवायरनमेंट ही से सीख जाता है, एक्सपेरिमेंट करके सीख जाते हैं। जब आपके साथ कुछ बुरा होता है तो आप बहुत सारा एक्सपीरियंस ले लेते हैं उससे, जिससे कि दोबारा ये चीज़ें आपके साथ ना हो। तो सोशल लर्निंग की बात की। एक्सियोलॉजी, इक्वालिटी और इक्विटी, जिस कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स की हम बात करते हैं आज, तो ये बात उन्होंने तब करी थी क्योंकि उनको वो बात फील हुई थी कि सोसाइटी में इक्वालिटी हो और इक्विटी हो, ठीक है। इक्वालिटी, इक्विटी, जस्टिस, इनकी बात की थी इन्होंने। तो ये इसकी एक्सियोलॉजी है। एक्सियोलॉजी है मीन्स वैल्यूज़, ठीक है। चलिए, ये है marxism, इसके की एलिमेंट्स जो आपको पता होने चाहिए, क्योंकि अब क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं आते, टू द पॉइंट नहीं आते, अप्लाइड फॉर्म में आते हैं। तो आपको बेसिक कंसेप्ट से कुछ नहीं होगा कि आपको सिर्फ एक जो आपका टॉपिक में जो सिलेबस मेंशन है, आपका टॉपिक गिवन है, उसका एक मीनिंग क्लियर है तो आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे। आपको डीप नॉलेज होनी चाहिए उसके लिए, कंसेप्ट फॉर्मेशन होनी चाहिए अच्छे से। तो ये marxism था, इसके कुछ की एलिमेंट्स थे। अब हम डिस्कस करेंगे आगे की चीज़ें कि कन्फ्लिक्ट थ्योरी इनकी इन्होंने दी थी, रिवोल्यूशनरी प्रोग्राम की बात की, डायलेक्टिकल मटीरियलिज्म की बात की, एंटी कैपिटलिज्म थे ये, कैपिटलिज्म के बिल्कुल खिलाफ थे, अगेंस्ट थे आइडियलिज्म, ये क्वेश्चन आ चुका है, आइडियलिज्म को बिल्कुल अपोज करने वाला इज्म कौन सा है, marxism. मेटाफिजिक्स, क्योंकि आइडियलिज्म ऐसा इज्म है जो बिल्कुल एक तरफ है, बाकी इज्म एक तरफ है, लेकिन बिल्कुल ही आइडियलिज्म को क्रिटिसाइज किया तो वो marxism. मेटाफिजिक्स मटेरियल वर्ल्ड की बात की, एपिस्टेमोलॉजी सोशल लर्निंग की बात की, एक्सोलॉजी इक्वालिटी और इक्विटी वैल्यूज़ की बात की। ठीक है, तो इसके हिसाब से अब देखते हैं इसके basic principle of of education, basic principle of Marxism. इन्होंने कहा कि education should not be in the hands of private institutions. Private institutions के हाथ में एजुकेशन जैसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि एजुकेशन प्राइवेट इंस्टीट्यूशन काम ही करता है कि प्रॉफिट अर्न करता है। तो ये जो राइट है, ये जो एजुकेशन एक जो बेसिक राइट होना चाहिए सभी को देने का, तो ये हमें हमेशा गवर्नमेंट के पास होना चाहिए, ना कि किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के पास। Education must be linked with the vocational skill, कि वोकेशनल एजुकेशन दीजिए, वोकेशनल स्किल दी, दीजिए। जब भी आपके अंदर कोई स्किल होगी तो आप कभी भी भूखे नहीं मरेंगे, आपके पास कोई ना कोई स्किल है तो आप उससे अर्न करेंगे। हर कोई, हर किसी को कुछ ना कुछ स्किल डेवलपमेंट करनी चाहिए। अब स्किल डेवलपमेंट का काम है तो एजुकेशन के साथ ही करनी चाहिए। अब इन्वायरमेंट चेंज हो चुका है, अभी एट प्रेजेंट इन्वायरमेंट की बात करें तो सिक्स टू एट्थ स्टैंडर्ड के बच्चों को कोडिंग सिखाई जाएगी, जो एजुकेशन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का पार्ट है। क्यों? क्योंकि चेंज रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो इन्वायरमेंट चेंज हो चुका है उसके अकॉर्डिंग नीड है कि कोडिंग या ऐप सॉफ्टवेयर बच्चे डेवलप करें और सीखें इन चीज़ों को, क्योंकि फ्यूचर में इनके काम आएगा। तो एक नीड बना दी, उसके हिसाब से करिकुलम डिज़ाइन कर दिया। तो इसी तरीके से आपके करिकुलम या आपकी एजुकेशन ऐसी हो कि उसमें आपकी वोकेशनल एजुकेशन उसका पार्ट हो। सेकुलर एजुकेशन किसी भी रिलीजियस को नहीं मानते थे, एजुकेशन और रिलीजन का कोई रोल नहीं है, उन दोनों को बिल्कुल अलग कीजिए। सेकुलर एजुकेशन हो, रिलीजियस लेस एजुकेशन हो। Right to be free and compulsory education, जो चीज़ें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट हैं अभी, वो marxism में मेंशन की गई थी, क्योंकि इन्होंने सोसाइटी को फेस किया था जहाँ पे पुअर और रिच का डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। ठीक है, right to free and compulsory education, equal education opportunities, ठीक है, सभी को इक्वल एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज़ मिले, तो ये बेसिक राइट है और आपका ये काम करेगा गवर्नमेंट। और गवर्नमेंट अगर नहीं करते तो फिर वही प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के पास चीज़ें जाती हैं और उसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं रहता, तो वो चीज़ें फॉलो नहीं हो पाती। These are the basic principles of Marxism. Now Aims of education, vocational development. Education का एम ऐसा हो कि आपकी वोकेशनल डेवलपमेंट हो, physical, mental and social development हो, ठीक है। फिजिकली आप डेवलप करें, मेंटली अपने आप को डेवलप करें, सोशली डेवलप करें। Man and women should given same education. ऐसा ना हो कि वुमेन एजुकेशन नहीं है और सिर्फ जो मेल चिल्ड्रन है उन्हें आप एजुकेशन दे रहे हैं, तो मैन एंड वैन मतलब जेंडर बायस आप नहीं करेंगे, वो दोनों को ही आप सेम एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। Then we have curriculum. Curriculum decided by the government only. Curriculum का जो एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसको आप वोकेशनल एजुकेशन भी आगे डिस्कस करेंगे, तो ये गवर्नमेंट ही डिसाइड करेगी। Needs of community society, that means curriculum ऐसा हो कि सोसाइटी की नीड सेटिस्फाइड हो, कि जब भी आप एजुकेशन लेके निकलें और आप जॉब करें या बिजनेस करें या जो भी करें तो आपके काम वो करिकुलम आए। पॉलिटिकल एजुकेशन, मैथ, साइंस, इनको इंक्लूड करें। लिटरेचर, हिस्ट्री, एग्रीकल्चर एजुकेशन, ठीक है, ये भी करिकुलम का पार्ट हो। इसके बाद करते हैं बात डिसिप्लिन की। तो डिसिप्लिन क्या है? It is important that child remain disciplined, but discipline should be self discipline. कह रहे इम्पोज करने की बजाय अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन पर ज़्यादा काम करें, बच्चों को खुद से सिखाएं कि सेल्फ डिसिप्लिन कैसे हो, तो वो ज़्यादा बेटर है। Then we have teachers. Teacher enjoy very little freedom. Teacher को बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल दिया गया, तो फ्रीडम तो थी ही नहीं टीचर्स के लिए। टीचर जो है वो हमेशा फुल ऑफ हो कंटेंट नॉलेज से, वो मेथड ऑफ टीचिंग ऐसा हो जिससे कि वो जो हमारे एम्स ऑफ एजुकेशन है वो फुलफिल हो। तो जो टीचर है उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया है यहाँ पे। Then we have methods of teaching. Lecture method से आप टीच कर सकते हैं, प्रोजेक्ट मेथड से टीच कर सकते हैं, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स और एक्सपेरिमेंट मेथड से आप टीच कर सकते हैं। तो ये है आपके मेथड ऑफ टीचिंग, ठीक है। आई होप आपको marxism क्लियर हो गया होगा। जो marxism कार्ल मार्क्स की बेसिक थ्योरी पे है, कन्फ्लिक्ट थ्योरी आ जाएगी इसमें, रिवोल्यूशनरी प्रोग्राम की बात की गई, aims of education, curriculum, methods of teaching ऐसे हों जो आपकी प्रेजेंट नीड्स को सेटिस्फाई कर पाएँ। आई होप आपको सेशंस अच्छे लग रहे हैं, और लग रहे हैं तो please like, share and comment, and do not forget to subscribe to my channel and hit the bell icon for latest update. Thank you.